ये akhileshyadav का वीडियो सुना आपने। कल यूपी में एक मैच के दौरान अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम, जो अखिलेश का बनाया स्टेडियम था, उसमें बिजली गुल हो गई। लेकिन खबर ये नहीं है, मैं आपको दो तस्वीरें दिखा रहा हूं। एक, akhileshyadav आज विधानसभा का घेराव करने जा रहे थे, धरने पर बैठ गए। और दूसरी तस्वीरें हैं राहुल गांधी की, जो भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं। 150 दिन का सफर है, 3400 किलोमीटर की दूरी है। नमस्कार, मैं shambhu kumar सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. ये जो शिकायत है टीवी अखबार का, गजब है। कहता है कि सरकार के खिलाफ विपक्ष प्रदर्शन ही नहीं करता है, और जब विपक्ष प्रदर्शन करता है तो मीडिया उसको दिखाता ही नहीं है। आप कल्पना कर सकते हैं, राहुल गांधी 3500 किलोमीटर की यात्रा कर रहे हैं, भारत जोड़ो यात्रा। क्या शानदार तस्वीरें हैं, जनता सड़कों पर है, समर्थन कर रही है महंगाई के खिलाफ, बेरोजगारी के खिलाफ। प्रधानमंत्री MODI के जन्मदिन को बेरोजगारी दिवस बनाया। एक तस्वीरें मेरे दूसरे विंडो में लगातार राहुल गांधी की चल रही है और दूसरे तरफ मेरे तरफ देखिए akhileshyadav की तस्वीरें चल रही है। तो नीतीश कुमार ने जो बगावत की है बिहार से, उसके बाद अब akhileshyadav सड़कों पर उतरने लगे हैं। आज उन्होंने विधानसभा का घेराव किया, धरने पर बैठ गए महंगाई को लेकर, यहां तक कहा कि मुझे गिरफ्तार कर लो। वहीं दूसरी तरफ राहुल गांधी के वीडियो देखिए, लेकिन इस देश का टीवी अखबार क्या दिखा रहा है आपको? चीता। कहां से आया है चीता? नामीबिया से। आपको पता है उस चीता को लाने के लिए कितने करोड़ का खर्चा हुआ है? एक बोइंग विमान जिसमें 400 यात्री आते हैं, उसको बुक किया गया, उसका रंग रोगन किया गया और चीता जैसा मुंह बनाया गया। उसके बाद स्पेशल टीम के लोग आए हैं, आदिवासियों का घर उजाड़ कर उनको घेराबंदी की गई है। और ये सब कुछ इसलिए किया गया कि प्रधानमंत्री के जन्मदिन पर इसको खबर बनाया जा सके। इस बार प्रधानमंत्री को अपनी माताजी का पैर छूकर आशीर्वाद लेना कैमरे के सामने अच्छा नहीं लगा, तो इस बार उन्होंने कुछ एडवेंचर किया। एक बार प्रेस क्लब में अरुण शौरी बता रहे थे कि MODI जी हर मीटिंग में कहते हैं कि कुछ एक्सप्लोसिव आइडिया लाओ, विस्फोटक आइडिया लाओ, यूनिक आइडिया लाओ। तो उनके जन्मदिन पर इस बार यूनिक आइडिया था नामीबिया का ये चीता। अब आप सोचिए कि 400 हिरन छोड़े गए हैं और लोग कह रहे हैं कि ये चीता जो है ये मांसाहारी है। कई ऐसी तस्वीरें भी सोशल मीडिया पर वायरल है जिसमें लोग चीता पालते भी हैं। तो क्या मतलब मैनेजमेंट किया गया, सोचिए। ये है मीडिया मैनेजमेंट का कमाल। जनता बेरोजगारी दिवस मना रहा था, 10 लाख से ज्यादा युवाओं ने ट्वीट किया था, उसको नहीं दिखाया। जनता तो छोड़ दीजिए, राहुल गांधी की पदयात्रा को मीडिया नहीं दिखा रहा है, सोशल मीडिया पर अंबार है। वहीं दूसरी तरफ akhileshyadav धरना दे रहे हैं, उसको मीडिया नहीं दिखा रहा है। तो मीडिया लगातार एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी के नेताओं को तो अब छोड़ दीजिए, पूरे विपक्ष को बायकॉट कर रहा है। और इसीलिए आपको लगता है कि MODI जी के अलावा टीवी पर कुछ है ही नहीं। दरअसल राहुल गांधी की लगातार चर्चा होने लगी थी, अब लगा मीडिया को फिर से टास्क मिला है। ARVINDKEJARIWAL ने तो एक अलग बात ही कह दी। सोचिए, आम आदमी पार्टी ने संडे को बड़ी बैठक की दिल्ली में, किसी टीवी अखबार ने नहीं दिखाया। ARVINDKEJARIWAL ने कह दिया कि पत्रकारों को गालियां दी जाती है पीएमओ ऑफिस से। एक जोशी जी नाम के अधिकारी हैं, गाली देते हैं कि क्या दिखाना है क्या नहीं दिखाना है। मैं नहीं कह रहा हूं, ARVINDKEJARIWAL कह रहे हैं, सुन लीजिए।
हिरेन जोशी जी हैं, एक मीडिया एडवाइजर हैं प्रधानमंत्री के। मेरे को कई एडिटर्स दिखा रहे थे, बड़े-बड़े चैनलों के, हमारे देश के बड़े-बड़े चैनलों के मालिक, उनके एडिटर्स, उनको क्या गंदी गंदी गालियां लिख के भेजते हैं वो। केजरीवाल को दिखाया तो ये कर देंगे, केजरीवाल को दिखाया तो वो कर देंगे, आम आदमी पार्टी को दिखाने की जरूरत नहीं है, आप अपने चैनल का दुरुपयोग कर दो, कर रहे हो, हम तुम्हारा ये कर देंगे, वो कर देंगे, फलाना कर, क्या धमकियां दे रहे हैं वो।
सुना आपने, लेकिन ये तो कुछ भी नहीं है। सोचिए इस देश का टीवी और अखबार किस तरह से तमाम पॉलिटिकल नेताओं को, तमाम विपक्ष के नेताओं को बायकॉट कर रहा है। लेकिन इसका काट है, अगर ये लोग चाहें तो ये कर सकते हैं। नीतीश कुमार को भली भांति पता है, अखिलेश जी को अपना सोशल मीडिया जिंदा करना चाहिए। टीवी अखबार के बदले सोशल मीडिया ज्यादा कारगर है। और सोचिए, राहुल गांधी के वीडियो को तमाम यूट्यूबर्स के चैनल दिखा रहे हैं और करोड़ों में, लाखों में व्यूज आ रहा है। एनडीटीवी भी इससे अछूता नहीं है। तो मैं बार-बार कह रहा हूं कि सरकार जो है वो टीवी अखबार के दम पे चल रहा है। तो एक तरफ राहुल की पदयात्रा है जिसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के तस्वीरें हैं। राहुल छात्रों से बात कर रहे हैं, बेरोजगारों से बात कर रहे हैं। उनको पता चल गया था कि टीवी अखबार चूंकि प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखा नहीं रहा है तो अब सीधे जनता से बात करनी होगी। और इसलिए राहुल गांधी ने तय किया है कि वो कन्याकुमारी से पहले कश्मीर तक जाएंगे, उसके बाद फिर गुजरात से लेकर, अ, पूर्वी, अ, भारत में जाएंगे, ईस्ट, ईस्ट, ईस्टर्न, अ, जो पूरा अरुणाचल प्रदेश तक। तो सोचिए, गुजरात में चुनाव है, राजस्थान में चुनाव है, ये क्रूशियल राज्य है, गुजरात में इसी साल चुनाव होने हैं और आम आदमी पार्टी वहां सेंध लगा रही है। तो एक बात तो तय है कि क्या लगता है आप लोगों की मीडिया बचा पाएगी। और रही बात चीते की, तो सोचिए बोइंग से आया है, करोड़ों का खर्च है, हमारे आपके टैक्स का पैसा है। आपको अस्पताल चाहिए या चीता चाहिए? सोचिए, जब ये योजना बनाई गई थी तब CONGRESS की सरकार थी। इससे पहले बाघों को बचाने के लिए एक योजना बनाई गई थी, शेरों को बचाने के लिए योजना बनाई गई थी, तो ये भी जरूरी है। लेकिन सोचिए किस तरह से मार्केटिंग हो रही है। रफेल आया था, हमने जहाज खरीदा था, किस तरह से मार्केटिंग हुई थी। सोचिए कोरोना की मार्केटिंग हुई, ताली थाली बजवाया गया, लोग मरते रहे। नोटबंदी की मार्केटिंग हुई, नोटबंदी में हजारों लोग मर गए। तो ये मीडिया की ताकत है और मैं बार बार कह रहा हूं कि मीडिया के दम पर ये सरकार चल रही है, इवेंट मैनेजमेंट की सरकार चल रही है। और जब तक आप लोग टीवी अखबार का बहिष्कार नहीं करेंगे आपको असली मुद्दा पता ही नहीं चलेगा। तो ये है टीवी अखबार की हालत। और अब दूसरी खबर यह है, पॉलिटिकल खबर ही बता रहा हूं कि लगातार तेजस्वी यादव के खिलाफ फिर से मोर्चा खोल दिया गया, सीबीआई का इस्तेमाल। आम आदमी पार्टी के अमानतुल्लाह को उठा लिया गया है। सोचिए, एक वीडियो वायरल हो रहा था जिसमें दिखाया गया कि अमानतुल्लाह के समर्थक, जो आम आदमी पार्टी के मुस्लिम विधायक हैं, उनके समर्थकों ने जांच एजेंसी वालों से पूछा कि आप कौन हैं, कहां से आए हैं, क्या है। ये तमाम टीवी अखबार चला रहा है, लेकिन सोचिए वही टीवी अखबार पश्चिम बंगाल में पुलिस वाले को मारा गया डंडे से, झंडे से, उसको नहीं दिखाया। तो BJP करे वो सब माफ है, और विपक्ष में कोई कुछ कर दे, खांस भी दे, तो वो अपराध हो जाता है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि देश मीडिया के दम पर चल रहा है, इवेंट मैनेजमेंट के दम पर चल रहा है, और विपक्षी नेता करे तो क्या करें, उनके पास एक ही विकल्प है, वो टीवी अखबार का बॉयकॉट करें, सोशल मीडिया का इस्तेमाल कर सकते हैं, सोशल मीडिया पर अपना धरना प्रदर्शन कर सकते हैं। ये देखिए akhileshyadav धरने पर बैठे हुए हैं, राहुल गांधी की यात्रा है। सोशल मीडिया ने सब कुछ बदल दिया है। अब चैलेंज काफी है, लोगों तक तो खबरें पहुंचने लगी है, लेकिन अभी भी कोशिश है कि टीवी अखबार के जरिए सरकार कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है, लेकिन सोशल मीडिया वो होने नहीं दे रहा है। लेकिन असली रास्ता तो नीतीश कुमार ने खींचा है। लालू यादव नीतीश कुमार की जोड़ी ने एक बड़ा प्लानिंग बनाया है उन्होंने, और यकीन मानिए 2024 में मुश्किल होने जा रही है BJP के लिए, इतनी मुश्किल कि आप अंदाजा नहीं लगा सकते हैं। सोचिए, नवीन पटनायक हो, ममता बनर्जी हो, स्टालिन हो, जेडीएस हो, तमाम विपक्षी दल लेफ्ट हो, सब लोग एकजुट होने जा रहे हैं। और अंत कई बार क्या होता है ना कि आप जब कुछ ज्यादा करने लगते हैं, अति कर देते हैं, तो वो हानिकारक हो जाता है। शायद BJP के ईडी इनकम टैक्स की राजनीति ने अति कर दिया है। महाराष्ट्र में शिवसेना, एनसीपी, CONGRESS का गठजोड़ होगा। बिहार में जेडीयू नीतीश कुमार का गठजोड़ होगा, आरजेडी का मुकेश सहनी उसमें आ सकते हैं। वहीं पश्चिम बंगाल में हो सकता है CONGRESS टीएमसी लेफ्ट का गठबंधन हो, नवीन पटनायक के साथ CONGRESS समर्थन कर दे, जेडीएस और CONGRESS का गठबंधन कर्नाटक में हो। हरियाणा में इनकी हालत खराब है, आम आदमी पार्टी CONGRESS का गठबंधन हो जाए, पंजाब में आम आदमी पार्टी CONGRESS एक साथ लड़े। तो लगातार कोशिश की जा रही है कि तमाम जगहों पर पहले BJP को हराया जाए और इसकी शुरुआत विधानसभा में हो सकती है। विधानसभा में CONGRESS और आम आदमी पार्टी का गठबंधन हो सकता है। गुजरात में सीएम जिसकी ज्यादा सीटें होंगी उसका सीएम हो जाएगा। यही काम लगातार कोशिश करने की हो रही है और राहुल गांधी इसी के लिए पदयात्रा निकाल रहे हैं। और मायावती और ओवैसी भी बड़े फैक्टर हैं। अगर मायावती इस गठबंधन का हिस्सा नहीं बनती है तो रावण को खड़ा करेंगे ये लोग। ओवैसी अगर इस गठबंधन में नहीं आते तो मुस्लिम समाज उनको छोड़ देगा, क्योंकि मुस्लिम शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब ओबीसी, सोचिए ओबीसी पर किस तरह से नजर है BJP की, कुछ भी करने के लिए वो तैयार हैं। लेकिन सवाल है कि क्या सिर्फ, सिर्फ जो टोकनिज्म की राजनीति है, ओबीसी कमीशन का चेयरमैन नहीं है, रिजर्वेशन खत्म हो रहा है, 27% रिजर्वेशन नहीं दे रहे हैं आप, तो ये तमाम वो मुद्दा है जिस पर सोशल मीडिया पर डिस्कोर्स करना होगा, बहस करना होगा। और विपक्षी नेताओं को रोजी रोजगार, आरक्षण, सोशल जस्टिस, देश की सुरक्षा, बेरोजगारी, इस पर बात करनी पड़ेगी। राष्ट्रीय कंपनियां, मीडिया फिलहाल सरकार के साथ है, लेकिन सोशल मीडिया ने कहीं ना कहीं ना कहीं देखिए, जब मुसीबत आती है, जब सारे रास्ते बंद होने लगते हैं तो कोई रास्ता खुलता भी है। सरकार को पता नहीं था कि ट्विटर, फेसबुक और यूट्यूब इतना मारक हो जाएगा और हो सकता है कि जल्दी ही सरकार इसको कंट्रोल करने के लिए कोई पॉलिसी बना दे, लेकिन सोशल मीडिया उनके हाथ से निकल चुका है। अब हर कोई पत्रकार है और इस देश में सबसे ज़्यादा किसी की विश्वसनीयता खतरे में है, सरकार से भी ज़्यादा तो वो टीवी अखबार की है। सोचिए, चीता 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 चीता, मतलब बताइए कि कैसे तय कर दिया जाता है जिस देश, जिस खबर में भय, भूख, भ्रष्टाचार ना हो वो खबर नहीं है। राहुल गांधी की इतनी बड़ी यात्रा को नहीं दिखाया जा रहा है जो ऐतिहासिक यात्रा है, डेमोक्रेसी को मजबूत करने वाला है। akhileshyadav रैली निकालते उसको नहीं दिखाया जा रहा है।
तो मीडिया का कैरेक्टर समझिए, मीडिया धरना प्रदर्शन भी दिखाएगा तो BJP का। अभी 10 लोग हिंदू मुस्लिम के लिए धरना प्रदर्शन करने लगे, कुतुब मीनार चले जाएं, लाल किला चले जाएं, ताजमहल के पास चले जाएं, ज्ञानवापी मस्जिद हो जाए, तो लगातार एक तो और कवरेज सुनिए, जो लोग कर्तव्य पथ मतलब राजपथ का नाम कर्तव्य पथ की बात कर रहे थे कि ये विदेशों की गुलामी का प्रतीक है, अंग्रेजों की गुलामी का प्रतीक है, महारानी के मरने पर कवरेज कर रहे हैं। हमारी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू गई हैं। मैं बायलैटरल रिलेशनशिप के पक्ष में हूं, दो देशों का जो द्विपक्षीय संबंध है वो बना रहना चाहिए। लेकिन सोचिए, जो टीवी अखबार वाले कल तक राजपथ को विदेशी प्रतीक बता रहे थे और उसको कह रहे थे कर्तव्य पथ, वही भारत का झंडा झुका। अब मैडम के जो महारानी है उनका क्रिमिनेशन दिखा रहे हैं। सोचिए, किसी ने सही कहा है कि स्वरूपा सरस्वती, जो स्वरूपा थे, स्वरूपा सरस्वती, उनके लिए नहीं कुछ हुआ, जो बड़े, जो अपने आप को धार्मिक कहते हैं। ठीक उसी तरह से गाय की वो तस्वीरें नहीं दिखा सकता हूं जिससे वो गाय से वोट लेते हैं। एक लाख से ज्यादा गाय की मौत हो चुकी है वायरस की वजह से, और ये चीता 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 कर रहे हैं। इसलिए मैं कह रहा हूं, इवेंट मैनेजमेंट की सरकार है, मीडिया की सरकार है, मीडिया के दम पर सरकार चल रही है, लेकिन क्या मीडिया भी अब एक्सपोज हो चुका है और लोग टीवी अखबार पर भरोसा नहीं कर रहे हैं। National Dastak को एक महीने में कम से कम मतलब 1.4, मतलब सोचिए डेढ़ करोड़, एक करोड़ से ज्यादा लोग देख रहे हैं। एक एक दिन में एक एक करोड़ लोग देख रहे हैं, चार चार मिलियन लोग। और महीने में तो बताऊंगा तो आपको अंदाजा नहीं होगा, डेढ़ डेढ़ सौ मिलियन लोग देख रहे हैं। रोज का चार से पांच मिलियन, पिछले 48 घंटे में डेढ़ करोड़ लोग National Dastak पर आए हैं। शुक्रिया इस भरोसे के लिए आप लोगों का। अपनी प्रतिक्रिया भी जरूर दीजिएगा। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।